ग्राह मंत्री वा दुर्ग ग्रामिन कॉंग्रेस प्रत्याशी तामरदा साहु ने अगामी चुनाओं से सम्मन्दित विविन सवालों के जवाब दिये पताइने लगातार आपका दौरा चारी है चुनाओं के समय ही दौरा करें तो उसका अलग एक बात होता है लेकिन जब से हम लोग चुनाओं जीता हमारी सरकार बनी तब से लगातार 5 साल हम लोग दौरा करते आ रहे हैं और हमारे सभी पदाधिकारी चाहे वो जीला पंचाइद बाड़ी हो जन्पद बाड़ी हो रिसाली निगम की बाड़ी हो कांग्रेस संगठन हो सभी लोग frontal organization हो लगातार पांस साल से काम कर रहे हैं और दोरा करते हैं लोगों से मिलना जुलना करते हैं माननी मुक्यमंदरी भूपेज बगेल जी के नेतरितों में जो योजनाय बनी है क्रियानवित हो रहा है उस पर चर्चा करते हैं उन कामों को करते हैं तो बहुत अच्छा प्रच्चाद मिल रहा है हम लोगों को बहुत अच्छा लोगों का रुज़ान कांग्रेस की ओर हम सबको मिल रहा है अईवारा में कुछ भागी स्वार देखिए ठीकिट बहुत लोग मांगते हैं प्रत्यासी बनना और अच्छी बात भी है कि कोई आदमी अपने आपको प्रत्यासी योग बना लिया मान लिया मांगता है बड़ी अच्छी स्वस्त परंपरा है और मिलेगा टिकिट तो एक को मिलेगा सब ही जानते हैं तो कुछ समय जरूर थोड़ी बहुत नाराजगी की बात रहती है लेकिन पार्टी से अलग हटके बहुत कम एकाद लोग ही पार्टी से बगावत करते हैं या निर्दली लड़ते हैं बाकी सब धीरे से पार्टी का काम करते हैं इसलिए कहीं कोई परिसानी की बात नहीं होते हैं पार्टी के जो कारी करता होते हैं पार्टी के आदेसों को मानते हैं कहीं कम हो जाता है कहीं जादा हो जाता है और अभी बहुत बड़ी संख्या में महिलाओं को कांग्रेस ने प्रत्याशी बनाया है दुरूग एक जगह नहीं होता तो दूसरे जगह हो जाता है य नहीं होता पर इसमें नाराजगी की बात नहीं होता। नजरिया है अपना अपना धुरुग रामीन विधानसभज चित्र में जितना काम हुआ है वो तो जनता जानती है, स्विकार करती है, और हमको आमजंता का जो सोच है, जो बोल है, जो बाते हैं उस पर ध्यान देना है और वो हमारे पक्ष में है अच्छी बात है आना चाहिए चुनाव में सभी राजनेतिक दल के वरिष्ट नेतगन आते हैं अपने अपने दल के प्रत्यासियों के प्रचार के लिए आधरनिया प्रियंका जी के आने से हमारे कांग्रेस में जबरदस्त उत्साह बढ़ेगा जोस बढ़ेगा काफी मतों की बढ़ोतरी होगी हमारे प्रत्यासी बहुत ज़्यादा हम सब प्रत्यासी बहुत ज़्यादा मतों से जीतेंगे माननी मोदी जी प्रधान मंत्री हैं, प्रचार के लिए आएं, जरूर सभी राजनेटिक दल के लोग आते हैं, पर मतों में कोई अंतर डाल पाएंगे, ऐसा मुझे नहीं लगता अभी तो पता चलेगा अभी कितने लोग खड़े होते हैं, कितना वापस लेते हैं, कौन बचता है, ये तो अभी सामने है, तुरंत अभी उस पर कुछ कहना उचित नहीं है, कि बहुत ज्यादा नुकसान होगा डेमेज कंट्रोल की बाद, तो अभी फारम भरने के समय है, इस है, कितना नहीं है, कितना थाज़े होते हैं, कितना था नहीं है, कि तो अभी मेंसी है, विपना मुकसान में सफ़राइब कर ए Import, कर अभी उसे झाज़े हैं, क्भी बादti अवस्टल सफीर्क्श क कि प्र टो आफे खने